ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। 7 स्थान शिवलिंग पर बताए गए हैं जहां पर भूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है तो भगवान शिव उस व्यक्ति के पितृ को पितृलोक में ही मुक्ति प्रदान कर देते हैं। अगर आपको लगता है कि स्वप्न में कोई मुर्दा दिख रहा है, स्वप्न में कोई जल रहा है या कोई मर गया, ऐसा लगता है कि आप बच्चों को बाहर भेजेंगी तो उनके साथ कुछ गलत ना हो जाए, पति को बाहर भेजेंगी तो उनके साथ कुछ गलत ना हो जाए, आपको लगता है कि कोई आपके साथ गलत तो नहीं कर रहा है, तो शिवलिंग पर वो 7 स्थान बताए गए हैं जहाँ पर आपको चंदन लगाना है। पहला स्थान शिवलिंग पर आपको चंदन का लेपन करना है। दूसरा स्थान शिवलिंग पर जहाँ गणेश जी का स्थान है उस जगह पर आपको चंदन की बिंदी लगानी है। तीसरा स्थान कार्तिकेय जी के स्थान पर आपको चंदन की उंगली लगानी है। चौथा स्थान ashok sundri के स्थान पर आपको चंदन की उंगली लगानी है। पांचवा स्थान जलाधारी पर चंदन की उंगली। छठा जो शिवलिंग से पानी बह रहा है ठीक इसके पीछे चंदन की उंगली लगाएं। और सातवां स्थान नंदी की दोनों सींगों पर चंदन की उंगली लगाएं। तो ये कब लगाई जाती है? तो ये अमावस्या के दिन। अगर आपको लगता है कि हमारे पूर्वजों का उद्धार नहीं हुआ है, कहीं कोई अधोगति में चला गया है, तो बस महीने में एक बार ही आपको करना है। अमावस्या के दिन आपको महादेव पर चंदन लगा देना है, तो आपके पूर्वजों को मुक्ति मिल जाएगी। क्योंकि चंदन देवधि महादेव को अधिक प्रिय है और शिवलिंग पर ही चंदन लगा दिया जाए तो पूर्वजों का कल्याण हो जाता है। क्योंकि एकमात्र चंदन ही है जो पूर्वजों को भी बहुत अधिक प्रिय होता है। ऐसा आपको रोज नहीं करना है, बस एक बार ही करना है। हर हर महादेव।